नमस्कार दोस्तों, आज मैकेनिक्स में हम लोग अपना अगला टॉपिक मशीन स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है ना। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और मैं वैसे अगर सच कहूँ, ईमानदारी से कहूँ तो ब्रांच वाइज मैं अगर बांटूं, अभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सेकेंड सेमेस्टर में बहुत ज़रूरी है। लेकिन यदि हम इसको इस तरीके से सोचें कि क्या ये हमारे लिए आगे यूजफुल है, मैकेनिकल वाले बच्चों को बहुत यूजफुल है और सिविल वाले बच्चों को इससे वास्ता थोड़ा कम मिलने वाला है। बात समझ आ रही है? मशीन चूंकि नाम से स्पष्ट है, मैकेनिकल वाले लोगों का है और सिविल वालों को कम मिलेगा, लेकिन अपने इस सेमेस्टर एग्जाम में दोनों के लिए सेम क्वेश्चन आएंगे और दोनों को अभी के लिए तो करना ही पड़ेगा और ऑप्शन भी नहीं होंगे, इस चैप्टर को तैयार करना चाहिए आप, ठीक है। देख लेते हैं कि एक मशीन में क्या-क्या पढ़ना होता है। मैं बिना सिलेबस दिखाए आपसे कभी बात नहीं करता हूं और आज भी वही करूंगा। Simple machine चैप्टर का नाम है, अभी चैप्टर का नाम मशीन नहीं है, Simple Machine है। बात करेंगे कि अंतर क्या है इनमें, ठीक है ना। सबसे पहले इसमें हम लोगों को इतने सारे टॉपिक कवर करने हैं, जिसमें से definition of effort, velocity ratio, mechanical advantage and efficiency of a machine and their relationship और law of machine, ये पूरे टॉपिक जो है ना अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। डेफिनेशन वाला पॉइंट है, इससे आ ही जाते हैं क्वेश्चन, ठीक है ना। और ये बिल्कुल मत परेशान होइएगा कि मैं इंग्लिश में पढ़ा रहा हूँ, ये सिलेबस दिखा रहा हूँ, सिलेबस इंग्लिश में है, बाकी जो चलेगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही टर्मिनोलॉजी आपको क्लियर कराई जाएगी, ठीक है। उसके बाद simple and compound machine, examples के देकर के समझना है कि एक Simple Machine क्या होती है और एक compound machine क्या होती है। इतनी चीजों को हम लोग समझेंगे, लेकिन एक चीज है law of machine को मैं इसके बाद कराऊंगा, मतलब ये समझिए दोनों टॉपिक साथ साथ चलेंगे, अकेले नहीं चलेगा, ठीक है ना। उसके बाद ideal machine, reversible and self locking machine, इन ये सब आगे हम लोग लेके चलेंगे, हल्की हल्की बात। मतलब ये समझ लो कि इतना पार्ट, ये जो इतना पार्ट है ना, उसमें क्रम बदल सकता है, सॉरी यहीं तक तीसरे नंबर तक चलेगा सब साथ में, क्रम बदलेगा, आगे पीछे होगा, जैसे मुझे सीक्वेंस में लेके चलना वैसे चलूंगा, लेकिन फिर उसके बाद यहां से कहानी थोड़ी बदलेगी, ठीक है ना। Effort loss in friction, load loss in friction, determination of maximum mechanical advantage and maximum efficiency, फिर उसके बाद इसको पढ़ेंगे, फिर उसके बाद ये थोड़ा सा न्यूमेरिकल अप्रोच आएगा इसके अंदर, उसके बाद यहां से कहानी थोड़ी सी जैसे कहते हैं कठिन होना, उस टाइप से कहानी स्टार्ट हो जाएगी। कठिन का मतलब कुछ नहीं यार, मशीनों को समझना पड़ेगा थोड़ा सा, जैसे पुली का system, first second third system of pulley, determination of velocity ratio, mechanical advantage of, माने यहां से मशीनें शुरू हो जाएंगी, यहां से मशीनें, यहां सभी मशीनों के बारे में कॉमन चीजें पढ़नी है। इस इनके अंदर पुली एक मशीन है, उसके बारे में हम लोग को पढ़ना शुरू कर देना पड़ेगा, ठीक है ना। तो यहां से ये दो टॉपिक अपने आप में एक तरीके से समझिए अलग हैं, जिसमें मशीनों को इंडिविजुअल लेवल पे समझना है एक एक मशीन को, और यहां से मशीनों से जुड़ी हुई सारी चीजें, कोई भी मशीन रहे उसमें उनके effort, velocity ratio सबके बारे में समझना, ठीक है।
आज हम अभी क्लास को, अब देखिए मैंने बता दिया आपको, एक बार अपना सिलेबस देख लीजिएगा, लास्ट में जब हम लोग पढ़ लेंगे तो आप इस सिलेबस को मिला भी लीजिएगा कि कंप्लीट हुआ या नहीं हुआ, ठीक है। आइए हम लोग बात करते हैं सबसे पहले अब किस पर, मशीन पर, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, चैप्टर का नाम है Simple Machines. चैप्टर का नाम क्या है, Simple Machines, यानी इसको हिंदी में बोले तो सरल, सरल मशीनें। चैप्टर का नाम क्या है, सरल मशीनें। अब एक चीज देखिएगा यहाँ पे, सरल मशीनें क्या होती हैं, सिंपल मशीन क्या होती हैं। और दूसरी बात मैं आपको बार बार याद दिलाता हूँ, सिलेबस का बहुत लोगों को चिंता रहता है कि सर कब होगा कब होगा। बेटा कभी ऐसा अभी तक फर्स्ट ईयर में चाहे तुम देखो चाहे कहीं भी पिछली क्लासेस जो है, कभी सिलेबस ऐसा हुआ है कि रुका है? कई बार इम्पेशेंट हो जाते हो तुम, धैर्य तुम अपना खो देते हो। देखिए एक साथ हम लोग कई काम कर रहे होते हैं, ठीक है ना। तो सिलेबस की चिंता आप मत करिए, जो काम मेरा है उसकी चिंता मुझे करने दीजिए, आप पढ़ाई पर ध्यान दीजिए। न समय से पूरा हो आप आके हमको दस गाली दीजिए, हम सुन लेंगे आपकी बात, लेकिन अभी जो है कंप्लीट हो जाएगा, चिंता मत करिए, ठीक है ना। तो अब हम लोग सरल मशीनों के बारे में बात करेंगे। सरल मशीनें चैप्टर का नाम है, लेकिन उससे पहले सबसे पहले हम लोग को पढ़ना है किसके बारे में, मशीन। मशीन क्या है, मशीन क्या है, और अब हिंदी नहीं लिखने जाऊंगा, आप समझ जाइएगा ये मशीन के बारे में बात करें। सबसे पहले मशीन, बाद में बात करेंगे सरल मशीन पे, ठीक है ना। फिर साथ में मैकेनिकल मशीन और बाकी मशीनों के बारे में बात, ठीक है ना। तो मशीन क्या कर सकती है, तो हिंदी में बोले तो मैं ऐसा कह सकता हूं कि कोई भी ऐसा युक्ति या कोई भी ऐसा सिस्टम, कोई भी ऐसा युक्ति या कोई भी ऐसा सिस्टम जो हमारे किसी काम को कम एफर्ट में, कम समय में और इजीली कर सके और बेटर भी कर सके, उसको कहते हैं मशीन। अब अगर वो परिभाषा याद करी जाए व्हाट इज मशीन, और कहा जाए anything that makes our work easier is called machine. Pant की निप से लेके, पैंट की जिप से लेके पेन की निप तक सब मशीन है। यह डेफिनेशन आप सुन रखे होंगे किसी मूवी में कि पैंट की जिप से लेके पेन की निप तक सब मशीन है, क्योंकि हर चीज हमारा काम जो है वो आसान बना रही है, समय बचा रही है और हमें उस काम को बेटर, मतलब वो काम जैसा हम कर रहे हैं तो उससे बेटर भी कर रही है। कंप्यूटर क्या है, पहले टाइपिंग हाथ से लिखता था व्यक्ति, फिर आया टाइपराइटर, फिर आया कंप्यूटर, अब तो मुंह से बोल देते हैं, लिख जाता है पूरा। यानी ये सारी चीजें ही मशीनें हैं जो हमारा काम आसान बना रही है। डेफिनेशन कैसे देंगे हम लोग, ये एक मशीन की परिभाषा है। ऐसी, मैंने हिंदी में क्या बोला, ऐसी कोई भी युक्ति, यानी any system, any any system, system मतलब देखो मशीन कोई चीज हो, एक बंद चीज वैसी जरूर नहीं है, कई चीजों को मिला के कुछ ऐसा बन गया है वो भी हमारा काम आसान बना, तो वो भी मशीन है। एनी सिस्टम और डिवाइस, डिवाइस यानी यंत्र, that that Hindi भी लिख दूंगा, चिंता मत करो, that makes our work work easier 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 and and do it do it do it in a better way better way and also also saves saves time. यानी हम लोग कह रहे हैं कि ऐसी कोई भी सिस्टम और device makes our work easier and do it in a better way and also saves times, यानी जो हमारे काम को एक अच्छे तरीके से करता है, टाइम बचाता है और साथ साथ में सरलता से काम कर देता है, ठीक है ना। मतलब कठिनाई जिसमें हमको इरिटेशन हो रही थी काम करने में, वो काम बहुत आसानी से हमारा हो जा रहा था, वो क्या कहलाता है, मशीन, ठीक है ना। टेक्निकली इसकी परिभाषा कई तरीके से दी जा सकती थी। आप टेक्निकली हम लोग कहें कि इसको क्या कहते हैं, technically a machine is anything that converts one form of energy in another form, यानी मशीन कोई भी एक ऐसी चीज हो सकती है जो ऊर्जा को एक दूसरे, एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित कर सकती है, ठीक है ना। तो यहां पर हम लोग कहेंगे, टेक्निकली हम लोग कह सकते हैं कि अ मशीन, अ मशीन यानी एक मशीन, हिंदी बोल रहा हूं क्या समझ में नहीं आ रहा, हिंदी इंग्लिश मिक्स करके बोल रहा हूं, लिखने वाले लिख डालेंगे, बाकी नोट्स तो आपकी हिंदी और इंग्लिश दोनों में दी गई है, आपको एप्लीकेशन पे नोट्स पूरी दी गई है। A machine is is anything anything, a machine is a device, सीधे लगे एक यंत्र है, एक उपकरण है, एक सिस्टम है। A machine is a system system और डिवाइस डिवाइस दैट दैट कैन, यानी जो कर सकता है। क्या कर सकता है, एक एक करके चीजों को मैं नाम लिखूं, कह सकते हैं कि वो पहला काम मैंने बोला technically a machine is a system और डिवाइस दैट कैन, यानी जो मशीन एक डिवाइस या यानी एक यंत्र या एक निकाय है जो कर सकता है। क्या कर सकता है, can transform, can transform transform energy, यानी ये एनर्जी का रूपांतरण यानी ऊर्जा रूपांतरण कर सकता है, ये ऊर्जा रूपांतरण, ऊर्जा रूपांतरण कर सकता है। A machine can, a machine is a system and device that can transform energy, यानी that can transform energy मतलब that can transform energy, that can multiply the force और in, that can increase the effort, increase, increase the effort, यानी ये effort को बढ़ा सकता है। आप जो काम कर रहे हैं उसमें जैसे आपने कुछ पांच केजी का बल लगाया किसी चीज को उठाने के लिए, उसी पांच केजी को मल्टीप्लाई करके, यानी increase the effort by by multiplying, उसी effort को मल्टीप्लाई करके ये क्या कर सकता है, आपका जो आप पांच केजी का बस प्रयास लगाए, उसी प्रयास को ये गुणा कर करके इतनी तेजी से आगे उसी प्रयास को बहुत बड़ा बना देगा। अब जब बड़ा प्रयास हो गया, आपने छोटा सा effort डाला, वो effort काफी बढ़ गया, तो वो क्या करेगा, आसानी से काम कर देगा। यानी मैंने बोला कि ये या तो एनर्जी का ट्रांसफॉर्म कर सकता है, यानी ऊर्जा को एक दूसरे रूप में बदल सकता है, और दूसरे रूप में कई सारी, जैसे एज एन एग्जाम्पल आप जितना भी फैन देख रहे हैं, टीवी देख रहे हैं, या फिर कोई भी चीज ऐसी जो आपको लग रहा है कि वो चल रही है, तो वो किसी न किसी तरह की एनर्जी को लेती है और उसको किसी न किसी दूसरी एनर्जी में कन्वर्ट करती है, वो मशीन ही है। लेकिन बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिसमें आपको निश्चित रूप से ऊर्जा का रूपांतरण नहीं दिखेगा, वो मैकेनिकल एनर्जी को मैकेनिकल, जैसे देखो मैं आप तुमको एक एग्जांपल देता हूँ, कई जगह पर ये भी परिभाषाएं कई लोग दे देते हैं कि भाई machine is anything that converts energy from one to another, यानी मशीन वो होती है जो केवल ऊर्जा को एक से दूसरे रूप में बदलती है। जी नहीं, ये पूरी बात नहीं। क्यों पूरी बात नहीं है? क्योंकि आप एक बात बताइए, जैसे जैसे आपने पुली, पुली अभी मिलेगा आपको, पुली में आप क्या करते हैं, कोई घिरनी जिसको बोलते हैं, पुली मतलब घिरनी, घिरनी में कोई रस्सी वगैरह पड़ के कुएं से आप पानी खींच रहे थे, ठीक है, कुएं से आप पानी खींच रहे थे, तो आपने कुएं के रस्सी के ऊपर एक बल लगाया, यानी मैकेनिकल एनर्जी दिया उसको, उधर से वो बाल्टी का पानी ऊपर खींचा, वो भी मैकेनिकल एनर्जी से ही खींच रहा है। तो कहाँ मैकेनिकल एनर्जी दूसरे एनर्जी में कन्वर्ट हुई? जी नहीं। हाँ, ये जरूर हुआ कि जो हम खींचते उसको बिना घिरनी के, सपोज एक कुआं में नीचे बाल्टी लटका हुआ है, बिना घिरनी के उसको खींचा जाए तो कितना ज्यादा मैकेनिकल फोर्स लगाना पड़ेगा, यानी मैकेनिकल एनर्जी हम जो लगा रहे थे वो काफी ज्यादा लॉस हो जा रहा था फ्रिक्शनल लॉस में जो उसके ऊपर रखा जाता, लेकिन घिरनी ने फ्रिक्शनल लॉस को क्या कर दिया, कम कर दिया, यानी हमारा effort एक तरीके से क्या हो गया, बढ़ गया। यानी हम लोग ये कह सकते हैं कि ऊर्जा का रूपांतरण ही नहीं बल्कि effort को बढ़ाने का काम भी क्या करता है, मशीन करता है, ठीक है। अब अगर एज एन एग्जाम्पल हम ले लें एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन का, तो जैसे बल्ब का ले लें, तो बल्ब एक डिवाइस है, एक एक तरीके से मशीन है जो क्या कर सकता है, आपसे इलेक्ट्रिक एनर्जी लेता है, यानी विद्युत ऊर्जा लेता है, और उसको लाइट में और हीट में क्या करता है, कन्वर्ट करता है। आपको मिलती क्या है, लाइट, थोड़ी बहुत हीट भी मिलती है। पुराने बल्ब में हीट ज्यादा मिलता था, अब एलईडी में कम मिलता है। इसी तरीके से यदि फैन है तो फैन इलेक्ट्रिक एनर्जी लेकर के फैन घूमने लगता है, और घूमने का मतलब मैकेनिकल एनर्जी वो हमको देने लगता है, ठीक है। तो हर चीज का, फैन मतलब मोटर की बात बेसिकली मैं कर रहा हूं, इलेक्ट्रिक एनर्जी को लेकर के वो मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। तो हर डिवाइस एक से दूसरे एनर्जी में कन्वर्ट कर रहा है। तो जब हम यहां पे बात करते हैं, यहां पे हमने मशीन की जनरल बात की, यानी हम किसी भी मशीन को, बल्ब भी मशीन हो सकती है, लेकिन बल्ब के बारे में हम यहाँ नहीं पढ़ने वाले हैं। हम किसके बारे में यहाँ पढ़ने वाले हैं, मैं आपको यहाँ स्पष्ट शब्दों में बता दूं। We will we will we will study study mechanical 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 machines, यानी हम किसके बारे में पढ़ेंगे, Mechanical Machines के बारे में, Mechanical Machines के बारे में, which which converts converts any type of energy, any type of energy, type of energy, energy into into mechanical energy। यानी हम उन मशीनों के बारे में पढ़ेंगे जो किसी भी तरह की ऊर्जा को, किसी भी तरह की ऊर्जा को मैकेनिकल एनर्जी यानी यांत्रिक ऊर्जा में ही बदलेंगे। सारी मशीनों को हमें नहीं पढ़ना, हमें केवल उन्हीं मशीनों को इसमें पढ़ना है जो हमें उपलब्ध ऊर्जा, उपलब्ध ऊर्जा का मतलब निर्गत ऊर्जा, अभी ये सब बताएंगे कि ये सब क्या होता है, यानी आउटपुट जो हमें मिलेगा वो आज मैकेनिकल ही मिलेगा। जैसे हम बल्ब को नहीं पढ़ेंगे क्योंकि वो आउटपुट हमको क्या देता है, हीट देता है या फिर लाइट देता है। हमें केवल उन्हीं मशीनों को इसमें पढ़ना है जो हमें आउटपुट के रूप में मैकेनिकल एनर्जी देती है, और उनमें भी Simple Machine को, यानी हमें आउटपुट के रूप में मैकेनिकल एनर्जी मिलेगी वो भी सिंपल फॉर्म में। अब हम बात करते हैं कि मशीनें किस किस तरह से हो सकती हैं, मशीनें किस किस तरह से हो सकती हैं, यानी वो हमें आ, मतलब सिंपल या कंपाउंड इस टाइप से कितनी टाइप की मशीनें हो सकती हैं। तो पहले तो आपने ये समझ लिया, पहले तो आपने ये समझ लिया कि मशीन क्या है, टेक्निकली मशीन क्या कर सकती है और हमें कौन सी मशीन पढ़नी, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर अब हम लोग बात करेंगे टाइप्स ऑफ मशीन, यानी उनके कॉम्प्लिकेशन के आधार पर मशीन जो है कितने प्रकार की हो सकती है। तो उस आधार पर हम लोग अब मशीन पढ़ चुके हैं, टाइप को हम नहीं पढ़ेंगे, हम सीधे बताते हैं। यहाँ पर लिखेंगे हम लोग मशीन तो जान ही लें, ऊपर जान चुके हैं मशीन। अब हम लोग बात करेंगे Simple Machines के बारे में, ठीक है ना, Simple Machines के बारे में। अब Simple Machine हम लोग किसको कहेंगे? Simple Machine वो मशीन होती हैं जिनमें मूवेबल पार्ट्स यानी घुमाऊ अंग कम से कम होते हैं। यानी हम लोग कह सकते हैं कि simple machines are the machine which have less movable और वेरिएबल पार्ट्स, यानी it has it has it has very less very less movable movable और और वेरिएबल पार्ट्स, वेरिएबल पार्ट्स, यानी ऐसी मशीनें जिनमें घूमने वाले अंग या आला या खुलने बंद करने वाले अंग कम से कम होते हैं, उनको हम लोग बोलते हैं क्या, Simple machine, यानी इनको बोलते हैं हम लोग सरल मशीनें। सरल मशीनें, सरल मशीनें वो मशीनें होती हैं जिनमें घुमाऊ अंग, अब घुमाऊ अंग का मतलब ये मत सोचना कि जो घूमे, अब घूमना नहीं, यहाँ घूमने का मतलब घूमने से नहीं है। कोई कोई कह दे कि सर टर्निंग पार्ट, टर्निंग वर्निंग पार्ट नहीं होता है। कोई कर दे कि न, मतलब बेंडिंग पार्ट, वो भी घुमाऊ होता है। टर्निंग बेंडिंग का मतलब नहीं है यहाँ पे, कोई चीज घूम नहीं रही है। घूमने का मतलब यहाँ पे, जैसे मैं एग्जाम्पल के तौर पे तुम्हें देता हूं, जैसे एक गियर वाली साइकिल है, एक सिंपल साइकिल है, तो तुम क्या सोच रहे हो किस साइकिल में ज्यादा मूवेबल पार्ट्स हैं? तो जाहिर सी बात है कि जो सिंपल साइकिल है उसमें चलने फिरने वाले पार्ट्स कम है। गियर वाले में अरे इधर घुमाओगे तो गियर शिफ्ट हो जाएगा, इसको बदलोगे ब्रेक बदल जाएगा, मतलब जिसमें ज्यादा कॉम्प्लिकेशंस हो उनको कहते हैं कॉम्प्लिकेटेड मशीन या compound machines, और जिनमें कॉम्प्लिकेशंस कम हो उनमें हम लोग क्या कहते हैं, Simple machine. तो Simple machine के बारे में मैं एक ही परिभाषा तुमको बोलूंगा कि इसके पास बहुत ही कम वेरिएबल या मूवेबल पार्ट्स होते हैं। वेरिएबल और मूवेबल पार्ट्स का मतलब होता है कि जिन अंगों को बदला जा सके, अपनी जगह से हटाया जा सके, ठीक है ना, उनको कहते हैं मूवेबल पार्ट्स। जितनी सरल मशीन होती है उतना ही जनरली देखा गया कि mechanical advantage कम मिल पाता है। जैसे मशीन जब कॉम्प्लिकेट होना शुरू करेगी तो mechanical advantage अधिक मिलता है। अब mechanical advantage क्या होता है, यांत्रिक लाभ। इसके बारे में थोड़ी बहुत चर्चा लीवर में हम ऑलरेडी कर चुके हैं। लीवर जब चैप्टर पढ़ा रहे थे मोमेंट में तो उसमें चर्चा हम कर चुके हैं। अब हम लोग बात करते हैं इसी तरीके से जो यौगिक मशीनें होती हैं। यौगिक मतलब compound machine जिनको बोलते हैं। Simple machine आपने देख लिया, अब एक चीज होती है यहाँ पे क्या, compound machines. Compound machines यानी इनको हम लोग क्या बोलते हैं, compound machines को, तो इनको बोलते हैं हम लोग ऐसी मशीनें, लिख लीजिएगा मैं बोल दे रहा हूं, ऐसी मशीनें जो एक या उससे अधिक सरल मशीनों से मिल करके बनाई जाती हैं, compound मशीनें कहलाती हैं। जैसे जैसे आप कोई चीज देखिएगा कि कहीं पर बहुत सिंपल कोई चीज यूज करना बहुत सिंपल था, और उसका ही जब और एडवांस फॉर्म लेंगे तो जैसे मोबाइल तुम ले लो, देखिए पहले छोटा सा मोबाइल आता था, सब लोग चला लेते थे आराम से, ठीक है ना। लेकिन जब उसी में चीजें जुड़ने लगी, एक कैमरा रहता था एक मोबाइल, अब कैमरा मोबाइल को मिला करके एक फोन बनाया गया जो कैमरा भी फोटो वाला भी काम कर देता था, तो वो पहले से कॉम्प्लिकेटेड संरचना है। तो ये मैंने इलेक्ट्रॉनिक गैजेट का एग्जाम्पल दिया, बट ये मशीनों में भी लागू है। तुम देखोगे एक पुली का जो सिस्टम रहता है, केवल एक पुली लगी रहेगी तो वो आसान रहेगा। जब पुली बढ़ती जाएंगी तो उनके साथ उनका संयोजन यानी उनका एक तरीके से जो है जुड़ने लगेंगी एक साथ कई मशीनें। जब ऐसी मशीनें जुड़ने लगती हैं तो अच्छा mechanical advantage क्रिएट होता है, हमें ज़्यादा आसानी से हम बड़े बड़े भारों को उठा सकते हैं, लेकिन उनका एनालिसिस कठिन होने लगता है, उनका विश्लेषण कठिन होने लगेगा। देखोगे जितनी अच्छी मशीन होगी हमारे लिए उसको एनालाइज करना उतना ही मुश्किल होने लगता है। बात सुना गई ना? यानी अगर हम सिंपल मशीन्स की बात करें तो एग्जाम्पल के तौर पे सबसे सिंपल मशीन आपका क्या था? लीवर था। सबसे सिंपल मशीन क्या था? लीवर। अब लीवर एक सिंपल मशीन है, और कौन सा लीवर? लीवर में भी याद करो कई टाइप था, अगर आपने पढ़ा होगा तो लीवर में क्या था? अरे मान लो यार यहाँ पे सीधी छड़ थी, यहाँ पर कोई आलम्ब लगा करके यहाँ से कोई यदि लोड उठाना हो, मान लो इसका बाहर डब्लू हो, थोड़ा सा एफर्ट पी लगाओगे तो ये डब्लू उठेगा। लेकिन याद करो जब एक कंपाउंड लीवर आया था, जब एक कंपाउंड लीवर आया था और यहाँ से इस पर हमको मान लो इस इस पूरे को, इस सिस्टम को मान लीजिए पी वेट लगा करके उठाना था ऊपर, तो याद करो एक लीवर यहाँ से यहाँ पर जब हम इसको उठाए तो ये ऊपर उठा था, और फिर यहाँ पे अब आलम्ब इसका यहाँ पे लगा हुआ था और लोड यहाँ पर पी लगा। जब हम इसको आराम से यहाँ पर खींचे थे इस जगह पर, इसका यहाँ पे आलम्ब लगा था, तो याद करो यहाँ पर पी एफर्ट लगाए थे तो तुरंत पहले तो यहाँ डब्लू बदला था, फिर ये डब्लू इसको खींचा तो ये पी आसानी से उठ गया था। कहने का मतलब हुआ एक compound machine क्या होती है? It is the combination of, it is it is the combination of combination of it is the combination of combination of two और more more simple machines, simple machines, यानी ये जो होता है दो या अधिक सरल मशीनों का संयोजन यानी कॉम्बिनेशन होता है। अब एक सिंपल लीवर अगर तुमको जरा भी नहीं याद है तो दिक्कत है, मोमेंट वाले चैप्टर में लीवर पढ़ाया गया था, एक लीवर ये था जो इधर हल्का लोड लगा के उठा रहा था, लेकिन ये वाला इतना तगड़ा सिस्टम था कि ये बहुत तेजी से चीजों को उठा रहा था। यानी कॉम्बिनेशन की हम लोग किसका, एक कंपाउंड लीवर क्या कहा जा सकता है, एक कंपाउंड लीवर जो है वो क्या कहा जा सकता है, तो आप बताइए कंपाउंड लीवर क्या कहा जा सकता है? तो एक कंपाउंड लीवर एक तरीके का compound machine भी कहा जा सकता है जो और आसानी से कामों को कर सकता है। तो अब आगे इसी तरह हम कई मशीनों को जोड़ जोड़ के नई मशीनें बनाते गए जो पहले की तुलना में क्या थी, और सक्षम थी और बेटर काम कर रही थी, लेकिन उनका एनालिसिस लगातार क्या होगा, थोड़ा सा कठिन होता जाएगा। तो अभी तक हमने देखा कि पहली बात परिभाषा, ये मशीन क्या है, टेक्निकली मशीन क्या क्या कर सकता है, और सिंपल मशीन क्या होती है, साथ में compound machine क्या होती है, इन दोनों चीजों को मैंने आपको समझा दिया। अब अब हम लोग चलते हैं टेक्निकल परिभाषाओं पे। मशीनें से जुड़े हुए टर्मिनोलॉजी, मशीनों से जुड़ी हुई टर्मिनोलॉजी, और जो बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम में सीधे परिभाषा इनकी पूछी जाती है कई बार, ठीक है ना। यानी हमने यहाँ पर हेडिंग बना दिया Terminology, terminology related to machines, related to machines, यानी मशीन से जुड़ी हुई क्या टर्मिनोलॉजी, यानी जितनी भी मशीनें हम लोग पढ़ रहे हैं उनमें हम लोग कुछ शब्दों का बार-बार प्रयोग करेंगे, वो कौन-कौन से शब्द हैं, और उन शब्दों को उधर सिलेबस में आपके दिखाया भी गया। यदि आप देखेंगे तो ये शब्द कौन-कौन से हैं, देखिए effort है, velocity ratio है, मैकेनिकल है, लोड वोड नहीं बताया है। तो किसी मशीन से, मस, जो मैकेनिकल मशीन होती है ना, वो बेसिकली कोई ना कोई effort लगा के किसी न किसी लोड को उठाने का काम करती है, ठीक है ना। तो हम लोग यहाँ पर परिभाषा के रूप में एक एक चीज को देखेंगे, जिसमें पहली चीज, सबसे पहली चीज जो आती है वो आती है लोड। लोड, लोड क्या होता है? एक मशीन, मतलब एक मशीन द्वारा उठाया गया जो भार होता है, वैसे तो लोड मतलब भारी होता है, तो मशीन किसी चीज पर काम करती है, किसी चीज को उठाती है, तो उसी को हम लोग कहते हैं लोड, ठीक है ना। तो हम लोग कहेंगे कि किसी लोड किसको कहेंगे, लोड कैसे डिफाइन है, तो मशीन में लोड को ऐसे ही डिफाइन करेंगे कि किसी मशीन को जिस भार को उठाना है वही उसके लिए लोड का काम करता है। तो लोड की परिभाषा देने की जरूरत नहीं है, लेकिन आज मशीन आप लोड को जान लीजिए कि लोड क्या होता है। लोड शब्द मशीन पर आने वाला, मशीन पर आने वाली जो प्रॉब्लम है, यानी, यानी असल में, देखो लोड कई तरीके, लोड शब्द अपने आप में ना केवल भार को नहीं बताता है, भार मतलब तो वेट होता है, फिर लोड क्या, मैंने ये बात पहले भी आपसे डिस्कस करी थी, भार मतलब तो वेट है, फिर लोड क्या है? यार मेरे ऊपर बड़ा लोड है, मेरे ऊपर बड़ा लोड है, इसका क्या मतलब है कि मेरे ऊपर 20-25 केजी का पत्थर रख दिया गया है? जी नहीं, मेरे ऊपर बड़ा लोड है, इसका मतलब load is anything that is problematic part to perform, यानी लोड वो चीज होती है जो मेरे लिए एक प्रॉब्लम के रूप में है, नहीं, यानी हम लोग कह सकते हैं कि प्रॉब्लमेटिक पार्ट टू परफॉर्म वो जो होता है उसको कहते हैं लोड। यानी लोड किसी भी चीज के लिए क्या होता है, उसके लिए खराब या प्रॉब्लमेटिक चीज, ठीक है ना। यानी हम लोग मशीन के टर्म में जब लोड को डिफाइन करते हैं, मशीन के टर्म में जब हम लोड को डिफाइन करते हैं तो हम कह सकते हैं कि हम्म, कह सकते हैं कि problem, problem, problem to carry by machine. अब ये परिभाषा आपको कहीं मिलेगी नहीं तो फिर आप परेशान हो जाएंगे, लेकिन किताब, किताबों में ही परिभाषा मिलेगी कि मशीन द्वारा उठाया गया भार लोड कहा जाता है। अरे भार है तो भारी कहा जाएगा, लेकिन problem to carry by machine यानी मशीन के द्वारा झेली गई और या झेली जाने वाली जो समस्या है वही क्या है, लोड। और ये बहुत ही आइडियल डेफिनेशन है किसी भी कंडीशन के लिए। Problem to carry by machine, it is generally in form of weight, it is, it is generally generally in form of in form of form of weight weight for a simple machine. अब हमारे ऊपर लोड का मतलब दूसरा था, मेरे ऊपर बड़ा लोड है तो वो असल में एक मेंटल प्रेशर की मैं बात कर रहा हूं, लेकिन एक मशीन के लिए लोड जो होता है वो जनरली वेट ही होता है। यानी मैं कहूंगा कि generally in form of weight for a simple machine. Machine एक सिंपल मशीन के लिए, एक सिंपल मशीन के लिए जैसे मैं कहूंगा कि जनरेटर पर बड़ा लोड पड़ रहा है, तो जनरेटर पर बड़ा लोड पड़ रहा है तो जनरेटर क्या कर रहा है, भार उठा रहा है। जनरेटर पर लोड पड़ने का मतलब होता है कि अधिक अधिक धारा की मांग हो रही है, उससे अधिक इलेक्ट्रिसिटी की क्या हो रही है, उससे मांग हो रही है, अधिक जो है इलेक्ट्रिक करंट की जरूरत पड़ रही है, इस वजह से कहना कि जनरेटर पर लोड आ रहा है। तो जनरेटर भी एक मशीन है और उस पर जो पड़ने वाला लोड है वो वेट के फॉर्म में नहीं है, उस पर लोड है इलेक्ट्रिक सप्लाई का। समझ गए मैं लोड और वेट में डिफरेंस क्या है आप समझ गए? लोड लोड और वेट में डिफरेंस समझे। मशीनों के लिए जो मशीनें हम आज पढ़ने वाले हैं उनमें लोड का मतलब वेट से ही है, but it is not compulsory that load and weight is equal, तो ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। अब इस सेंटेंस को पूरा पढ़िएगा, आप पूरी बात मेरी समझ जाएंगे। अगली चीज जब मैं बात करूंगा लोड के अलावा तो दूसरा चीज होता है क्या, effort. Effort ये भी इन फॉर्म ऑफ लोड होता है, वेट होता है। यानी मशीन जब किसी वेट को उठाएगी तो लगाना भी वेट ही पड़ेगा, यानी मशीन जब किसी वेट को उठाएगी तो लगाना भी उसके साथ में वेट, वेट ही पड़ेगा। यानी effort का मतलब होता है यानी force, force applied by, force applied, applied या force given to the machine, force given to the machine, यानी मशीन को दिया गया बल या भार, force given to the machine to carry load, यानी मशीन को जो जो फोर्स या बल दिया गया भार को उठाने के लिए उसी को हम लोग फोर्स कहते हैं, यानी सॉरी effort कहते हैं। Effort को हिंदी में हम लोग प्रयास, प्रयास या फिर आयास कहते हैं। मशीन, किसी भी मशीन से काम करना तो आपको भी साइकिल चलाना तो अपने से चल जाएगी, अरे पैडल मारोगे तभी चलेगी। कहोगे नहीं सर हम बाइक पर बैठ जाएंगे, तो बाइक पर बैठोगे तो उसमें इंजन लगा रहेगा, उसमें कार्बोरेटर में हीट निकलेगी और उस हीट से चलेगा वो, उसको भी ऊर्जा मिली, उसको भी तो effort दिया गया, बाहर से एक हीट एनर्जी दी गई ना, energy is equal to work, तुम जानते हो। यानी effort यानी प्रयास या आयास, और लोड मतलब होता है क्या, भार। लोड मतलब क्या होता है, भार, और इसका मतलब प्रयास या आयास। दोनों समझ गए। लोड और effort किसी मशीन में क्या होता है। लीवर के टर्म में सबसे अच्छा समझा जाता है इन दोनों को। लीवर के टर्म में क्यों? आप एक एक टर्म, पहला चीज टर्मिनोलॉजी मतलब शब्दावली होता है, मशीन से जुड़ी शब्दावली में पहला चीज लोड, दूसरा चीज effort, और तीसरा चीज हम लोग लिखते हैं यहाँ पे mechanical advantage. तीसरा चीज क्या लिखते हैं हम लोग? Mechanical advantage, यानी इसको बोलते हैं हम लोग क्या? यांत्रिक लाभ। इसको क्या बोलते हैं हम लोग? यांत्रिक, यांत्रिक लाभ, यांत्रिक लाभ। अब यांत्रिक लाभ क्या होता है? Mechanical advantage. आपने किसी मशीन को कुछ लोड दिया और कुछ मतलब effort डाला और वो उधर से कुछ लोड उठा दी, तो भाई एक चीज ध्यान रहे कि हम जितना दे रहे हैं वो उससे ज्यादा उठा ली तो हम एडवांटेज, हमने लाभ मिला हमको मैकेनिकली, और अगर उससे कम उठाई तो mechanical advantage एक से कम हो जाएगा। यानी अभी हम लोग mechanical advantage को डिफाइन करें तो कहेंगे it is, it is the ratio of, यानी यह अनुपात होता है, it is the ratio of load, load to effort, यानी यह भार और आयास का अनुपात होता है। यानी जनरली हम लोग देखा जाए ना, एक चीज जान लीजिएगा, effort को जनरली हम लोग, प्रयास को जनरली पी से डिनोट करते हैं और लोड भार को जनरली डब्ल्यू से डिनोट करते हैं। तो mechanical advantage क्या होता है? Mechanical advantage भार और आयास का अनुपात होता है, यानी mechanical advantage, in short we can write mechanical advantage is the ratio of W by, ये mechanical advantage होता है किसी भी मशीन का। कोई भी मशीन यदि अच्छी रहेगी ना तो बड़ा कम भार लगा के हल्का सा बहुत ज्यादा लोड उठा लेंगे, mechanical advantage बहुत हाई मिल जाएगा। यानी यहाँ पे सरल शब्दों में कहें, पहली बात कि mechanical advantage क्या है, डायमेंशन लेस है और यूनिट लेस है। डायमेंशन लेस और साथ में क्या कहेंगे इसको हम लोग, क्या है ये, यूनिट लेस है। ये यूनिट लेस और डायमेंशन लेस क्वांटिटी है, ना इसका कोई इकाई होता है ना इसकी कोई माप होती है। किसकी? Mechanical advantage की। और mechanical advantage कब कब ज्यादा कम होता है, आप एक चीज जान लीजिएगा कि यहाँ पे आउटपुट इनपुट का खेल है। आपने कोई चीज दिया, effort क्या होता है एक तरीके से किसी मशीन पर, यहीं पर मैं लिख दे रहा हूं effort क्या होता है एक तरीके से। Effort असल में देखो यार फोर्स है, लेकिन यहाँ पर एक चीज मैं तुमको थोड़ी देर में बता देता हूँ आउटपुट इनपुट क्या होता है। पहले ये जान लो मोटा मोटा कि mechanical advantage कब एक के बराबर होगा, कब एक से ज्यादा होगा, कब एक से कम होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक चीज जान लीजिएगा कि यदि हमें मिलने वाला, यानी हमने ज्यादा भार उठा लिया, आउटपुट हमको अच्छा मिला, वो ज्यादा है इनपुट से, तो हम लोग कहेंगे mechanical advantage एक से अधिक है। यानी हम लोग सीधा सीधा यदि कहें यहाँ पे When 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 output output is greater than input, यानी आउटपुट जो है इनपुट से क्या हो जाए, ज्यादा हो जाए, या उठाया गया भार। यहाँ आउटपुट इनपुट मत लिखिए अभी, नहीं समझे हैं तो फिर, क्योंकि इनके अपने मतलब, वैसे तो आप आउटपुट इनपुट जानते ही हैं, लेकिन यहाँ पे मतलब उसके, मैं यहाँ पर सीधा कहूंगा इफ डब्ल्यू यानी उठाया गया भार इज ग्रेटर देन लगाया गया प्रयास, तो उस केस में कहेंगे हम लोग इसको कि mechanical advantage जो होगा वो एक से ज्यादा होगा। डब्ल्यू बराबर हो पी के तो mechanical advantage एक के बराबर, और यदि डब्ल्यू छोटा हो जाए पी से तो mechanical advantage जो है एक से कम हो जाएगा। इतनी सी बात आपको समझ में आ गई, सिंपल सी बात समझ में आ गई। अब यहाँ पर कौन कौन क्या है सर, भार वगैरह क्या होता है और ये सब क्या होता है, इन सबको mechanical advantage या अभी तक की जो बात मैंने करी वो आप पहले से भी जानते हैं, लेकिन अब जो बातें मैं करने जा रहा हूं वो आप हो सकता है तीस तीन नंबर के बाद चौथी चीज हो सकता है आप ना जानते हो, ठीक है ना। तो आप एक चीज जान लीजिएगा कि चौथा पॉइंट जो हम लोग का होता है आउटपुट, चौथा पुट पहले लिख लेते हैं इनपुट, पहले लिख लेते हैं हम लोग इनपुट, इनपुट इसको कहते हैं हम लोग इनपुट को हिंदी में हम लोग कहते हैं इसको दत्त ऊर्जा। कई बच्चों को हिंदी जानने का चुल होता है इसलिए लिख रहा हूं, गलती से याद मत करना। दत्त ऊर्जा या इसको कहते हैं हम लोग दी गई ऊर्जा। दत्त मतलब दी गई ऊर्जा। किसी मशीन पर जब भी आप काम करते हैं तो एक्चुअली आप उसको एनर्जी देते हैं। कैसे देते हैं अभी मैं बताता हूं थोड़ी देर। दी गई ऊर्जा इनपुट दत्त ऊर्जा होती है या दी गई ऊर्जा होती है, ये कितनी होती है तो एक चीज जान लीजिएगा यहाँ पे, जो दी गई ऊर्जा होती है ना वो कैसे हम लोग उसको डिफाइन करेंगे कि दी गई ऊर्जा कितनी है, ठीक है। तो आप किसी मशीन पर जब आप बल लगाते हैं तो असल में सरल मशीनों की बात कर लेते हैं, एक सिंपल लीवर की बात कर लेते हैं। एक सिंपल लीवर यहाँ पर है, एक लीवर है और यहाँ पर उसमें यहाँ पर आलंब है, यहाँ पर क्या है आलंब है, ठीक है, आलंब है। और इस आलंब पर यहाँ पे सपोर्ट है, मान लीजिए एफ फलक्रम इसका है, और यहाँ पर मान लीजिए इस पर लगाया गया भार क्या है, यहाँ पे डब्लू है ऐसे, और यहीं पर सेम यहीं पर इसको खींचा गया यहाँ से, ये पी, पी जो है वो प्रयास है, यहाँ डब्लू जो है क्या है वो वेट है जिसको उठाना है। ये जब हम इसको नीचे खींचेंगे तो वो अपने आप ऊपर उठेगा। मान लीजिए इसको हमने, इसको हमने थोड़ा सा नीचे लाया यहाँ से, इसको हमने यहाँ से थोड़ा नीचे लाया, ठीक है ना। नीचे लाएंगे कैसे कि भाई ये पूरा जो सिस्टम है, ये जो पूरा सिस्टम है वो, वो जो पूरा सिस्टम है ना वो थोड़ा सा ऐसे क्या करेगा यहाँ पे।
एक सेकेंड, ये जो पूरा सिस्टम है यहाँ पे, ये पूरा सिस्टम नहीं बन रहा, ये पूरा सिस्टम जो है ना यहीं पर हल्का सा जब हम इस पर फोर्स लगाएंगे तो मैं ये नहीं रहा यार, बड़ा बवाल ना रहे, ये ऐसे थोड़ा सा घूमेगा, आलम्ब अपनी जगह पर रहेगा, ये आलम्ब जो है अपनी जगह पर रहेगा भाई, चलो नहीं मानेगा, छोड़ दीजिए ये बोर्ड कई बार, हाँ ठीक है। तो मैं बस ये कह रहा था कि ये इसकी तरह ये हल्का सा नीचे जाने लगेगा और मान लीजिए ये अपनी जगह से कुछ नीचे आया है और ये y नीचे आ गया, यहाँ से ये y नीचे आ गया, तो ऑब्वियसली ये जब नीचे आएगा तो ये यहाँ से कहाँ उठेगा, ऊपर उठेगा और अपनी जगह से मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक x जो है वो ऊपर चलेगा। इसकी दिशा ऊपर की है और इसकी दिशा क्या है, नीचे की है, ठीक है ना। तो जब भी हम इसको P लगाते हैं और y दूरी ये खिसकता है ना, तो असल में ये P इंटू जो आपका कहते हैं कि इनपुट होता है वो P इंटू वाई होता है, यानी दी गई ऊर्जा है। जब आप फोर्स इंटू डिस्टेंस, वर्क क्या होता है, work done is equal to force, बल गुणे बल की दिशा में विस्थापन ही होता है कार्य। कार्य मतलब ऊर्जा, ऊर्जा मतलब दी गई ऊर्जा। तो हम अगर मशीन को हम कोई ऊर्जा इनपुट यानी कि हम जब दे रहे हैं तो मशीन पर यहाँ पर हमने इनपुट दिया तो y डिस्टेंस से खिसका और ये x डिस्टेंस ऊपर उठा, तो भाई हमने दी तो वहां से वो ऊर्जा के रूप में दिया तो उधर से भी ऊर्जा कुछ काम करेगी मशीन। तो यहाँ पर जो इनपुट होता है वो असल में क्या होता है, तो ये दी गई ऊर्जा होती है जिसका मान जो होता है इनपुट का, यानी इनपुट जो होता है वो असल में होता है आयास यानी effort, effort, effort इंटू क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट, यानी प्रयास द्वारा चली गई दूरी, प्रयास गुणा प्रयास द्वारा चली गई दूरी, यानी कह सकते हैं कि effort into F displacement of effort, यानी P जब आप लगा रहे थे तो कुछ नीचे चला गया, तो हम लोग कह सकते हैं कि input equal to effort into displacement, यानी ये इनपुट हुआ। ये क्या है, एक तरीके से क्या है, ये है work, work done, work done और energy given to the machine, energy given to the machine, given to the machine यानी मशीन को दी गई ऊर्जा है। बात समझ में आ रही ना? मशीन को ये दी गई ऊर्जा है या उस पर किया गया कार्य है तो वो इनपुट के रूप में जाएगा। मशीन को हमने कुछ दिया, आ, वो होगा एफर्ट इनटू डिस्प्लेसमेंट, यानी इनपुट को हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे, इनपुट को सीधे शब्दों में लिख सकते हैं कि इनपुट बराबर हम लोग लिख सकते हैं P इंटू वाई, जैसा चित्र में दिखाया गया है उसके अनुसार P इंटू वाई, P हमने बल लगाया और Y दूरी खिसका दिया तो P इंटू वाई जो है वो इनपुट एनर्जी है। In the same way if we talk about output, output energy, यानी पांचवें नंबर पर यदि हम लोग बात करें किसके बारे में, आउटपुट एनर्जी, यानी खाली आउटपुट बोले। आउटपुट का मतलब होता है निर्गत ऊर्जा, यानी कितना ऊर्जा मशीन ने दिया, उपलब्ध ऊर्जा, इसको निर्गत ऊर्जा, निर्गत ऊर्जा या उपलब्ध ऊर्जा बोलते हैं, उपलब्ध ऊर्जा बोलते हैं, ठीक है, निर्गत ऊर्जा या अब मशीन पर हमने दिया तो मशीन कितना काम करी, हम चाह रहे हैं उससे काम करवाना कि हम ही काम करें, हमने कितना दिया और उसने हमारे लिए क्या किया, उस उसने जो किया उसको कहते हैं आउटपुट। तो आउटपुट कितना होता है, तो आउटपुट बराबर यहां पर सीधे शब्दों में लिखें तो वो होता है लोड, लोड वो एफर्ट इनटू डिस्प्लेसमेंट था, ये लोड इनटू डिस्प्लेसमेंट होता है, लोड इनटू डिस्प्लेसमेंट, यानी ये सीधे शब्दों में कहें तो W इंटू क्या हो जाएगा, W इंटू क्या हो जाएगा X, ये होगा किसका वैल्यू, आउटपुट। ये भी क्या है, ये जो है एनर्जी जो है मशीन द्वारा किया गया कार्य है, यानी वर्क डन, यानी on machine, work done, work done on machine, यानी मशीन पर किया गया कार्य है, और इस कार्य को क्या कहेंगे, ये भी कार्य है, वर्क डन बाय मशीन, यानी मशीन द्वारा, मशीन पर, मशीन द्वारा, work done, work done by machine, यानी मशीन द्वारा किया गया कार्य है। क्या ये बात समझ में आ रही है ना, क्लियर है सभी को इतना तक? ये छोटी बातों पे इतना जोर क्यों दे रहा है शर्मा, थोड़े दिनों बाद पता चलेगा। बहुत तेजी से इसका यूज करने वाले हैं हम लोग, तो इसलिए इसको हमने समझ लिया कि आउटपुट और इनपुट क्या होता है। क्लियर है सभी को? Mechanical advantage मैं आपको समझा चुका ऊपर, देखिए यहाँ पे मैंने पांच परिभाषाएं अब तक आपको समझाई, input output, mechanical advantage, effort, load, ये सब हमने समझा दिए। पांच परिभाषाएं हमने आपको समझाई। इनपुट आउटपुट यदि समझ गए हैं तो अगली परिभाषा आपकी आती है जिसको हम लोग बोलते हैं वेगानुपात यानी velocity ratio. यानी छठी चीज हमारे लिए क्या है, वेगानुपात यानी velocity ratio. Velocity ratio यानी इसको बोलते हैं हम लोग क्या, वेगानुपात। कई जगहों पर डेफिनेशन थोड़ी अलग मिल सकती है, इसको कई बार डेफिनेशन के रूप में जब बोलता है तो अक्सर लिख देता है कि प्रयास द्वारा चली गई दूरी और भार द्वारा चली गई दूरी का अनुपात होता है। लेकिन क्या वेग का अनुपात दूरी का अनुपात कैसे हो सकता है? अगर हम पूछें कि वेग का अनुपात दूरी का, यानी हम लोग इसको कहेंगे कि it is defined as, Hindi में भी बोलूंगा बिल्कुल चिंता मत करो, it is it is defined as defined as as the ratio of ratio of velocity velocity of effort effort to the to the velocity of velocity of load. यानी हिंदी में बोले तो बोलेंगे आयास के वेग या प्रयास के वेग और भार के वेग के अनुपात को ही वेगानुपात कहते हैं। आयास के वेग और भार के वेग के अनुपात को ही वेगानुपात कहते हैं। कहेंगे कैसे, मैं बताता हूं कैसे। अगर आपने यहाँ पे ऊपर हमने डायग्राम बनाया तो था, ज्यादा ऊपर चला गया क्या, यही तो है। अगर मान लीजिए मैं इसको पकड़ के यहाँ पे खींचता हूं, ऐसे नीचे खींचा, तो हम कुछ टाइम लेंगे, यहां से यहां आने में टाइम जो होगा ना हमारा, टाइम जो टेकन होगा, टाइम टेकन, वो मान लीजिए क्या है, टी। तो जैसे इधर खींचेंगे उतना ही टी टाइम में उधर भी उठ जाएगा। यानी अगर देखें कि वाई दूरी चलने में समय कितना लगा, टी, तो उधर एक्स दूरी चलने में भी टाइम कितना लगा, टी। यानी जितनी देरी में नीचे आया या ऊपर भी उतनी ही दूरी में जाएगा। तो मैं सिंपल उसी डायग्राम से कह सकता हूं कि चाल कितनी होगी, यानी velocity ratio, velocity ratio को शॉर्ट में कहें V R is equal to, तो ये होगा y बाई टी, यानी प्रयास, velocity ratio को हमने क्या बोला है, velocity of effort to velocity of load. Effort की वेलोसिटी कितना होगी, यानी हम लोग कहेंगे effort की वेलोसिटी, यानी velocity, velocity of effort, effort, और यहां लिख दिया हमने velocity ऑफ, velocity ऑफ क्या, लोड। यानी वेलोसिटी क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम। effort कितना डिस्प्लेस हुआ, y डिस्प्लेस हुआ टाइम t में, और ये भी x डिस्प्लेस हुआ टाइम t में, यहां से आ गया y बाई x, t से t cancel, y by x, यानी it is also called, V R is also called, V R यानी वेगानुपात कहा जाता है y बाई x को, या कह सकते हैं कि, कि प्रयास का वेग कहें या कहें कि प्रयास द्वारा चली गई दूरी बटा भार द्वारा चली गई दूरी, यानी, यानी डिस्टेंस या displacement of, displacement of, displacement of effort, effort divided by displacement of load, displacement of load. आपको किताबों में सीधे यही परिभाषा कई बार मिल जाएगी, तो परेशान मत होइएगा। ठीक है सर, वेगों का अनुपात है, लिखा है कि भार द्वारा चली, आयास द्वारा चली गई दूरी और भार द्वारा चली गई दूरी का अनुपात होता है, तो परेशान मत होइएगा, ये डिस्प्लेसमेंट ऑफ क्या हो जाएगा, क्या, लोड। बात समझ आ रही है ना? तो दोनों परिभाषा एक ही है, घबराने वाली बात बिल्कुल नहीं है, आप जान लीजिएगा। ये होता है वेगानुपात, या इसको कहते हैं हम लोग क्या, वेलोसिटी का रेशियो। इसको क्या कहते हैं हम लोग, वेलोसिटी का रेशियो। ठीक है, तो अभी हम लोगों ने जितनी चीजें समझी इनके बारे में आपको क्लियर है पूरा, देख लीजिएगा एक बार पूरा। अब एक लास्ट चीज जो हम लोग efficiency समझने जा रहे हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है मशीन के लिए, efficiency बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सारा चीज आप नोट करते जा रहे हैं और नोट्स में है, बट अगर आप नोट कर रहे हैं अपने से तो बहुत अच्छी बात है। तो वीआर को याद रखिएगा, इसकी जरूरत हमें पड़ने वाली है बाद में। Mechanical advantage और वीआर वगैरह में रिलेशन भी हमको देखना है, हो सकता है आज के वीडियो में ना देख पाए, लेकिन देखेंगे शायद अगली वीडियो में देख लें इनके रिलेशंस को। वीआर देख चुके हैं, अब हम लोग निकलेंगे मैकेनिकल efficiency को। और अभी तक हमने कितने देखे हैं, छह चीजें देखी हैं। अब हमको कौन सी चीज देखनी है, सातवीं चीज। सातवीं चीज हमको कौन सी देखनी है, तो कहेंगे मैकेनिकल, मैकेनिकल efficiency को, मैकेनिकल efficiency को, मैकेनिकल efficiency यानी इसको बोलते हैं यांत्रिक, यांत्रिक दक्षता, यांत्रिक दक्षता, यांत्रिक दक्षता। अब एक चीज यहां पर ध्यान दीजिएगा, यांत्रिक दक्षता का मतलब क्या होता है? अरे भैया, किसी मशीन से हमको आउटपुट मिला और हमने इधर से इनपुट दिया, तो उसी के आउटपुट और इनपुट, अरे भाई किसी से एफिशिएंट कोई कितना होगा, हमने कोई काम करना है, हमने कम ही एनर्जी लेके ज्यादा आउटपुट दे दिया तो हम ज्यादा एफिशिएंट कहे जाएंगे। किसी को बहुत ज्यादा देने पर वो किया उतना एफिशिएंट नहीं कहा जाएगा। तो यांत्रिक दक्षता यानी efficiency को जनरली हम लोग किससे दिखाते हैं, ईटा से। और इसको यदि एज ए परिभाषा हम बोलें कि इसकी डेफिनेशन क्या होगी, it is the ratio of output to input, यानी it is the ratio of, it is the ratio of, ratio of output, output, output to input energy, energy, यानी आउटपुट और इनपुट एनर्जी का जो रेशियो होता है उसी को हम लोग मैकेनिकल efficiency यानी यांत्रिक दक्षता बोलते हैं। ठीक है ना। यांत्रिक दक्षता क्या होती है, तो कहेंगे सर आउटपुट इनपुट तो हम लोग पढ़े ही, आउटपुट इनपुट तो पढ़े ही, तो हम लोग क्या कह सकते हैं यहाँ पे, एक चीज तुम पढ़े हो ना, आउटपुट इनपुट का रेशियो कहीं ऊपर भी पढ़े थे, Mechanical advantage याद है, लेकिन ये एनर्जी की, ये ऊर्जा की बात नहीं किया, ये केवल भारों का अनुपात का बात किया है। एक चीज जान लेना है यहाँ पे ध्यान से दोस्त, क्या कभी भी तुमको ये भ्रम पैदा कर सकता है कि सर Mechanical advantage एक से कम ज्यादा भी हो सकता है ना, हम कम ही लोड लगा के ज्यादा भार उठा दें, और हम चाहते भी यही। लेकिन एक चीज ध्यान रखना कि मशीनें हमारे फेवर में काम हमेशा करती रहेंगी, कभी भी efficiency हंड्रेड परसेंट से ज्यादा नहीं हो सकती, efficiency कभी भी हंड्रेड परसेंट ज्यादा नहीं हो सकती, जबकि Mechanical advantage हंड्रेड परसेंट ज्यादा हो सकता है। ये डब्ल्यू बाई पी होता है, जबकि efficiency क्या होती है, ये आउटपुट बाई इनपुट है, ये आउटपुट बाई इनपुट है, यानी यह दी गई उपलब्ध ऊर्जा और दी गई ऊर्जा का अनुपात होता है। इसको efficiency को ईटा से दिखाते हैं, दिस इज इक्वल टू उपलब्ध या निर्गत ऊर्जा बटा इनपुट, यानी हमने यहाँ पर लिखा आउटपुट अपॉन क्या लिख दिया हमने, इनपुट, और efficiency को जनरली हम लोग परसेंटेज में दिखाते हैं तो मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड, ये पॉइंट में आता है लेकिन efficiency परसेंटेज में जाएगी, साठ परसेंट सत्तर परसेंट ऐसे दिखाई जाती है। इस केस में ईटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, आउटपुट का वैल्यू था W इंटू एक्स, याद करो, इनपुट था क्या आपका, याद करो P इंटू क्या था, Y था। यानी यहाँ पर एक चीज ध्यान रखिएगा कि efficiency W इंटू एक्स और पी वाई तो होती है, इसी को यदि थोड़ा सा हम लोग ठीक कर लें इसी को, तो लिख सकते हैं कि W बाई पी और x को नीचे ला रहे हैं तो y, अब y नीचे x आ गया, यही x ऊपर भी जा सकता है, समझ रहे हो ना कैसे है। तो यहाँ से ईटा इज इक्वल टू आ गया W बाई पी इंटू ये क्या है, ये क्या है, ये वाला y बाई एक्स, और W बाई पी को भी यदि हम लोग अलग कर लें और नीचे y बाई एक्स लिखा हुआ है, तो y बाई एक्स को हम लोग एक साथ क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, याद करिए अभी ऊपर पढ़े हैं कि भार द्वारा चली गई, आयास द्वारा चली गई दूरी y और भार द्वारा चली गई दूरी x, इनका अनुपात वेगानुपात कहलाता है। यानी इसको हम लोग लिख सकते हैं कि वेगानुपात ये क्या है, वी आर है। और ये W बाई पी जो बचा वो क्या है, तो वो W बाई पी उठाया गया भार, लगाया गया प्रयास, Mechanical advantage, यानी efficiency is what, mechanical advantage divided by वेगानुपात यानी velocity ratio. यहां से एक फार्मूला किसका आ जाता है efficiency का, कि mechanical advantage divided by velocity ratio जो होता है वही क्या होता है आपका efficiency के बराबर। क्लियर है यहाँ पे? तो आपने यहाँ पर मशीन को ठीक तरीके से समझ लिया, पूरा मशीन भाई होता क्या है, आई होप पूरी चीजें आपको यहाँ पे क्लियर। तो अभी इनमें बहुत सारी चीजें हम लोग पढ़ेंगे कि जैसे ideal machine क्या होती है, मोटा मोटा मैं आपको बता दूं, इन्हीं के आधार पर मशीनों को हम लोग बांटेंगे। एक एक मोटा मोटा मैं आपको बता दूं, हैच तौर पे बता देता हूं, आगे तो अभी इसके बारे में पढ़ेंगे हम लोग। तो ऐसी मशीनें जिनकी efficiency हंड्रेड परसेंट होती है, ठीक है ना, कि machines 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 which have which have which have hundred percent hundred percent mechanical efficiency mechanical efficiency efficiency are called are called अभी हिंदी में बोलूंगा चिंता मत करो, are called ideal machines, ideal machines, यानी ऐसी मशीनें जिनकी efficiency सौ प्रतिशत होती है उनको ideal machine कहते हैं। और इनके लिए, इन मशीनों के लिए for for ideal machines machines हम लोग लिख सकते हैं कि ईटा की वैल्यू हंड्रेड परसेंट को वन लिखते हैं, परसेंटेज में तो वो रहेगा, ऐसे वन बोलते हैं। तो ईटा इज इक्वल टू हम लोग लिख सकते हैं, जानते हैं M by M A upon क्या होता है वी आर, और इसका वैल्यू वन है, इसका वैल्यू हंड्रेड परसेंट या वन लिखें, वन देखो किसी चीज को जब कहीं पर फॉर्मूला में रखना होता है तो परसेंटेज में नहीं रखते हैं, वो ऐसे लिखते हैं अंकों में। तो एक अब बराबर क्या हो जाएगा mechanical advantage अपन क्या होता है वी आर, तो एम mechanical advantage जो है वो velocity ratio के बराबर होता है। किसके लिए, किसके लिए, फॉर एन आइडियल, आइडियल क्या मशीन, ideal machine के लिए ऐसा होता है। लेकिन आप एक चीज जान लीजिए, दुनिया में कोई भी ideal machine नहीं है जो hundred percent efficient, hundred percent efficient कभी कोई मशीन नहीं हो सकती। जबकि जो रियल मशीन होती हैं, रियल रियल अभी इनके बारे में बात करनी है, मशीनों के नियम वगैरह अभी पढ़ने हैं। Real machines have have efficiency efficiency less than less than less than hundred percent. और जब हंड्रेड परसेंट से कम efficiency रहेगी for the for it for real machines, real machine यानी जितनी भी रियल मशीन है, ये तो एक आइडियोलॉजी है, एक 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 हाइपोथेटिकल सिचुएशन है, यानी एक ना हो सकने वाली चीज है। कोई भी मशीन ऐसी है, क्योंकि लॉसेज होते हैं ना, किसी चीज पर आप काम करेंगे तो कुछ न कुछ ऊर्जा आपकी लॉस में जाएगी और बाकी ऊर्जा आपको उपलब्ध ऊर्जा या आउटपुट के रूप में मिलेगी। तो अभी लॉसेज वगैरह के बारे में बात करेंगे। फॉर रियल मशीन यदि हम लोग बात करें, इसका वैल्यू यदि एक से कम होगा तो ये जान लीजिएगा कि वेल, जो velocity ratio हमेशा mechanical advantage से क्या होगा, कम होगा। यानी जो velocity ratio का वैल्यू होगा वो हमेशा किससे कम होगा, mechanical advantage से कम होगा। जबकि इनमें ये दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे। क्या ये बात आपको समझ में आई? क्या ये बात पूरी आपको समझ में आई कि एन रियल मशीन्स के लिए हमेशा कम होगा, और जब एन एक से कम होगा तो जाहिर सी बात है मल्टीप्लाई करोगे तो उसकी तुलना में ये क्या हो जाएगा, कम, यानी velocity ratio will always be less than mechanical advantage for real machines. और यहाँ पे ईटा क्या होता है, लेस देन हंड्रेड परसेंट, ये ऊपर लिख भी चुके हैं हम लोग ना, efficiency less than hundred percent. Clear है पूरी बात यहाँ पे। तो आज हमने कुछ टर्मिनोलॉजी क्लियर करी। आज अभी बहुत सारे टर्मिनोलॉजी हमको और भी समझने हैं। अभी बहुत सारे टर्मिनोलॉजी और भी समझने हैं, अभी फ्रिक्शनल लॉसेस को देखना है, उसके बाद law of machine को देखना है, तब जाके चैप्टर थोड़ा लंबा है, बट यह है कि काफी सारे इंपॉर्टेंट डेफिनेशन आज बताए गए, ये सारे एग्जाम में सीधा पूछे जाते हैं, आपको तैयार रखिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।